स्पॉंसर्ड बाइ बी आर्सी च्छत्री डेसिकेटड कोकनट सूपर पाउडर जिला पॉलिस लाइन श्रीनगर में शहीद सब इंस्पेक्टर को श्रधान जी देने के लिए आयोजित कारिकरम के बाद पत्रकारों से बाच्छीत करती हुए दीजीपी ने कहा पहले आतंक बादियों के जितने भी समूंग थे जो पिस्टल से हमला करते थे उन्हें समाप्त कर दिया गया है ये नया घ्रुप बना है उन्होंने कहा है इस हमले के पीछे मोजूद सभी आतंक्यों की पहचान कर लिए गई है शहीद के साथ शहादत के साथ ज्याय हुगा उन्होंने कहा शहीद सब इंस्पेक्टर अपनी ड्यूटी को लेका निष्ठाबान था और उसकी शहादत से पुलिस परिवार को बड़ा नुकसान हुआ नवभानत समाचार शीनगर से हुआ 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 है जाय हुआ हुआ तरहो जाए हुआ हुआ है क्यों ठाफ जर्षरे मेंमिट किई श्यूट्हटत करें मैं हुआ हुआ man ऑन्से सब्स और झाल हुआ है विपना अपूटो नायान वंड़ है। जाएद रखासा। फब्राजिक है विवाद नाया हैं जारा जारा चाहित लागा था लाखादी हैं भी प्राज़ा भुटोटो ढ花व सेखरें कि पर्पड़ गोड़निया हैं इंवल्ड इकेस उन एक इंटिफिए और इंड इंटिएट. खुआ जा रही है इसके लिए कि ऐसे आटेक्स जो है उनको रोका जाए या कोई और मोडिल जो है एक्टिवेट फिस्टाइब कर दोटी जो पिस्तिल शुटिंग में जटिलेंगे लॉल थे वो सारे के सारे उनका सफाया हो चुका है जब जब परानी टीम का सफाया होता है नई तीम उनकी जगा लेने कोशट चरती है नहीं तीम की भी पचान लगतव हो गई है और जैसा मैंने कहा है इनके खलाब भी कारवाई जल्दी की जाएगी अब ने कहना जरूरी नहीं है क्योंकि अभी इसके बारे में कहना जरूरी नहीं है क्योंकि अभी इस वकत कारवाई जारी है तब तीज चल रही है बाद मैं बताएंगे it's a very tragic incident we have most a brave young officer who was just at the threshold of the service he was learning the nuances of policing he was deported to a hospital for check-up of accused person and while he was coming back from the hospital he has been shot he was immediately evacuated to hospital unfortunately he has come to his injuries it is a very tragic loss for us tragic loss for the family and we express our condolences the perpetrators of crime involved in this case have been identified and they will be brought to justice it's lost is a cause of concern for us whether it's a civilian or a police or a self-personnel we have already those who are involved in such kinds of crime killing of civilians and killing of other people they have been brought to justice and as I said in this particular case also our investigating agency our operational teams are working on this case and I think soon we will be able to take care of this case just for us to thank us for preparing for this excuse me